बैक टू our channel. नमस्कार दोस्तों, आप सभी का ग्रेट वेलकम है। सभी भूतपूर्व सैनिकों तो पेंशन धारक, पेंशन भोगियों के लिए यहाँ पे आज एक न्यू नोटिस निकल के आया जो वन रैंक वन पेंशन मतलब OROP के रिगार्डिंग है। सब कुछ विस्तार से जानेंगे, चाहे फिटमेंट फैक्टर हो, चाहे रैंक हो, चाहे सर्विस हो, चाहे डिफरेंस हो OROP में, या फिर जहां भी पीसीडीए इलाहाबाद ने ये 2022 में जो पब्लिश हुआ इसके बारे में। साथ ही में इस वीडियो में हम ये भी जानेंगे कि जो चिल्ड्रन का आपका ग्रांट होता है, जो एजुकेशन ग्रांट होता है चिल्ड्रन का, वो उसका लास्ट डेट क्या है, क्योंकि उसकी डेट में बढ़ोतरी हो चुकी है, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। और ये नवंबर की सबसे इंपॉर्टेंट आदेश मैं बता दूं कि अभी पेंशन भोगी अपना अपना लाइफ सर्टिफिकेट भर रहे हैं, जिसमें धोखाधड़ी हो रही है और पेंशन भोगियों के साथ मतलब कि पेंशन भोगियों को जानकारी नहीं है, जिससे उनके साथ धोखा होने के कारण उनके बैंक अकाउंट से पैसा ले लिया जा रहा है। तो ये सब जानकारी विस्तार से बात करेंगे। ठगी जो चल रही है ऑनलाइन, जिसमें पेंशन भोगियों को लाइफ सर्टिफिकेट के नाम पे बोलते हैं ये करवा देंगे, आप ये हमको इन्फॉर्मेशन दे दीजिए, अपना पीपीओ नंबर बता दीजिए, इनरोलमेंट नंबर बता दीजिए, डिस्चार्ज बुक का नंबर बता दीजिए, अपना PAN card number, Aadhaar card number, अपना नाम, अपना रैंक, अपना सर्विस, अपना ट्रेड, अपना बडी नाम, ये सब पूछते हैं। तो ये सबसे मैं अवा करूंगा आपको कि क्या क्या करना है। और पीसीडीए मतलब principal control of defence account Prayagraj की तरफ से क्या निकल के आया है, सब कुछ विस्तार से बात करेंगे। चलिए सबसे पहले बता दें कि आज हम OROP का मुद्दा उठाए हैं, वन रैंक वन पेंशन OROP के लिए बारे में पूरा लेटेस्ट जानकारी लेंगे कि क्या करंट न्यूज चल रही है नवंबर 20 तक में। आज हो रहा है आपका 17 नवंबर 2022, तो 17 नवंबर 2022 की लेटेस्ट ताजी खबर क्या है अभी की वर्तमान अपडेट, वर्तमान जो अभी स्थिति चल रही है OROP की, उसमें क्या है। तो सबसे पहले आपको बता दिया जाएगा कि वन रैंक वन पेंशन के नाम पे आपको काफी लोग चुनाव का सहारा ले रहे हैं। जी हाँ, आपने सही सुना। जैसे गुजरात कभी हिमाचल में अगर चुनाव हो रहा है तो वहां पे अमित शाह जी, हमारे राजनाथ सिंह जी, मोदी जी आश्वासन तो देते हैं कि हाँ हमने वन रैंक वन पेंशन दिया, लेकिन 2019 के बाद जो रिवाइज नहीं हुआ उसके ऊपर हमारे पेंशन भोगियों ने काफी निराशाजनक हमें कमेंट के माध्यम से मैसेज किया है, जो हम आपको अभी पब्लिश कर रहे हैं। देखिए, वन रैंक वन पेंशन का मुद्दा हाईलाइट है, लेकिन सरकार के पास तकरीबन चौबीस करोड़ चौबीस हजार करोड़ का इसमें पूरा बकाया दिया जाएगा, लेकिन पेंशन भोगियों के पास इतना पैसा, पेंशन भोगियों के लिए इतना पैसा सरकार के पास इनसफिशिएंट लग रहा है, क्योंकि अगर पैसा होता तो अब तक दे दिया जाता, लेकिन यहाँ पे किसी भी तरह का उनको बकाया पैसा अभी तक उनको नहीं मिला है, जिसके कारण पेंशन भोगियों को इंतजार अभी भी करना पड़ रहा है। तो पेंशन भोगियों को धोखाधड़ी भी हो रही है, क्यों? क्योंकि ऑनलाइन जो लाइफ सर्टिफिकेट भरा जा रहा है उसमें काफ़ी भूतपूर्व सैनिकों का आ, कहना है कि सर कॉल आता है अननोन नंबर से और कहा जाता है कि सर अपना पर्सनल बायोडाटा दे दीजिए। मैं पहले ही बता दूं सभी पेंशन भोगियों को कि किसी भी अननोन व्यक्ति को या किसी भी जिसे आप जानता नहीं, जानते नहीं है, उसे अपना किसी भी तरह का डाटा नहीं देना है। यहाँ तक कि मैं ये भी बोलूँगा कि अपना नाम तक भी नहीं बताना है। क्यों? क्योंकि वो एक ट्रैक, ट्रैकर है या फ्रॉडर है या बोल सकते हो वो एक स्कैमर है। अगर आप उसको अपनी जानकारी देते हैं तो वो कहीं ना कहीं से और जानकारी ले लेगा। तो अपना नाम तक भी नहीं बताना, ऐसे लोगों से सावधान रहे। अननोन कॉल से बस या मैं तो बोलूँ रिसीव ना करें, नहीं तो रिसीव करते हैं तो उनसे आप उल्टा क्वेश्चन कीजिए कि आप कौन हो, आप किस लिए मांग रहे हो, आप कहाँ से काम करते हो, कौन हो आप, अपना बायोडाटा हमको व्हाट्सअप कीजिए, अपना आइडेंटिटी कार्ड भेजिए, ए टू जेड। हाँ, कॉल रिकॉर्डिंग भी कीजिए इस दौरान। तो ये सब चीज़ हो रही है जिसका आप देख सकते हैं पेंशन भोगियों को आगाह किया जा रहा है। ये किया जा रहा है आपको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से, मिनिस्ट्री ऑफ देख सकते हैं फाइनेंस की तरफ से कि आप लोग सचेत सचेत रहें। और इकतीस नवंबर लास्ट डेट है, उससे पहले पहले एजुकेशन ग्रांट के लिए अप्लाई कर दीजिए। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।